Hello, welcome to Edubin. तो मेन क्या है कि RTE का, जैसे आपको पता है कि RTE का जो हमने फॉर्म भरा था, फिल किया था, उसका ड्रॉ निकल चुका है, उसका रिजल्ट आ चुका है। तो रिजल्ट में बहुत कम नाम आए हैं, क्योंकि हो सकता है जिनको फिल करना था उनको इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाई या स्कूलों ने ही एनरोल नहीं किया। तो इस चक्कर में बहुत सारे बहुत कम रिजल्ट आए हुए हैं। तो इसका मतलब ये है कि सीटें खाली हैं, तो फिर आगे जाके ये दोबारा डेट आएगी इसकी, तो फिल जो छूट गया जिनका, तो दोबारा फिल कर सकते हैं। ठीक है, तो जिनका आया है तो कैसे देखें, ठीक है, तो उसके लिए देखिए क्या करना है आपको। तो रिजल्ट कैसे आया है, कंडीशन उसकी बता रहे हैं आपको कि गूगल में आपको सर्च करना है RTE Uttarakhand draw result. ठीक है, तो ऐसे सर्च करेंगे तो ये आ जाएगा आपका RTE Uttarakhand admission 2024-25 lottery result. तो उसका जो लॉटरी का है वो उसको यहाँ पर आईडी आएगा उसका, तो ये पेज खुल के आ जाएगा हमारे पास। तो इसमें क्या है, RTE Uttarakhand admission lottery result 2024 second May 2024 11:30 AM, मतलब इस टाइमिंग दे रखा है, डेट दे रखी है, इतने बजे इसका ड्रॉ हुआ की जाएगी कहा था। ठीक है, अब ये इसके लिए इसमें वेबसाइट इसमें दे रखी है कि इस वेबसाइट में आप चेक कर सकते हो। तो इसमें क्लिक करेंगे, जो लिंक दे रखा है, तो यहाँ देखिए ऑनलाइन लॉटरी प्रक्रिया संपन्न की जा चुकी है, परिणाम पोर्टल पर, पर उपलब्ध हैं। ठीक है, तो इसमें कंडीशन देखो क्या दे रखी है। मेन जो इस बार इशू रहा वो एज का रहा है। तो आयु मापदंड बच्चों को उनकी आयु जन्मतिथि के अनुसार निम्नवत कक्षाओं में प्रवेश के लिए आवेदन किया जाना है। तो पहला है प्री प्राइमरी नर्सरी, तो उसका है कि उसकी 31 मार्च तक 3 वर्ष पूर्ण होना चाहिए बच्चे का। ठीक है, डेट ऑफ बर्थ इसके बीच में होनी चाहिए जो यहाँ पे दे रखी है। ठीक है, दूसरा है प्री प्राइमरी एलकेजी, उसका 31 मार्च तक 4 वर्ष पूर्ण होना चाहिए और इसके बीच में बच्चे की एज होनी चाहिए 1 अप्रैल 2019 से 31 मार्च 2020 तक होनी चाहिए। अब आता है pre primary that is UKG, उसका 31 मार्च तक उसको 5 वर्ष पूर्ण हो जाना चाहिए, यानी बच्चे की जन्मतिथि 1 अप्रैल 2018 से 31 मार्च 2019 तक होनी चाहिए। और और क्लास फर्स्ट के लिए, जिसके लिए बड़ा इशू रहा है क्योंकि बहुत सारे बच्चों का ऐसा रहा है कि क्लास फर्स्ट में एडमिशन नहीं मिला, उनको यूकेजी रिपीट करना पड़ रहा है ना। तो उसमें कंडीशन है दिनांक 31 मार्च तक को 6 वर्ष पूर्ण होने चाहिए। बच्चे की जन्मतिथि 1 अप्रैल 2017 से 31 मार्च 2018 तक इसके बीच में होनी चाहिए। छात्रों के पंजीकरण के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि 1 अप्रैल 2024 से 21 अप्रैल 2024 तक निर्धारित की गई है, यानी 21 अप्रैल तक आप आवेदन कर सकते हैं। और नीचे नोट दे रखा है, छात्रों का प्रवेश विद्यालय में संचालित सबसे निचली कक्षा में किया जाएगा, यानी जिस कक्षा के हिसाब से भरा है, यानी यानी फर्स्ट के लिए भरा है और बच्चा आपका सेकंड में है तो आपको फर्स्ट में ही एडमिशन लेना पड़ेगा। ठीक है, अब यहाँ आता है परिणाम।
तो परिणाम में जाएंगे आप, देखिए परिणाम में जाएंगे, यहाँ देखेंगे छात्र पंजीकरण परिणाम, ठीक है। तो यहाँ सेलेक्ट करेंगे तो हमारे पास ये वाला पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ लिखा है छात्र लॉटरी परिणाम 2024-2025, कृपया अपनी पंजीकरण आईडी को परिणाम जानने हेतु दर्ज करें। तो यहाँ पे आप अपना जो आपका जो आईडी मिला था आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम में, उसको डालेंगे और सर्च करेंगे तो आपको बता देगा कि आपका नेम आया है नहीं आया है, या आया है तो कौन से स्कूल में आया है। अब यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन आईडी है मैं आपको एक डाल के देखता हूँ, ठीक है। जैसे नंबर डाल रहा हूँ मैं, ठीक है। तो मैंने नंबर डाला और यहाँ सर्च में आया, ठीक है। अब देखो इस बच्चे का हो गया है, जिसका मैंने डाला है ना उसका बच्चे का हो गया है। तो उसको उसका नेम आ रखा है बच्चे का, क्लास आई है, क्लास फर्स्ट आई है और डेट ऑफ बर्थ दे रखा है और यहाँ नेम दे रखा है अलॉटेड स्कूल, छात्र को लॉटरी में डैश स्कूल का नाम दे रखा है, उसका यूडाइस कोड दे रखा है, मिला है एडमिशन, कृपया दस्तावेज लेकर स्कूल में दाखिला कराएं, ठीक है। तो अलॉटेड स्कूल दे दिया है। अब इसमें लिखा है कृपया दस्तावेज ले जाकर स्कूल में दाखिला कराएं। इसका मतलब है कि अगर आपका बच्चा वहीं पढ़ रहा है तो दाखिला तो उसका है ही, लेकिन उसका दोबारा कराना पड़ेगा RTE के तहत, जिस क्लास के लिए आपने फिल किया है उस क्लास में। और अगर आपका बच्चा कहीं और पढ़ रहा है और आपने जहाँ के लिए फिल किया है कोई दूसरा स्कूल है और वहाँ आपका आ गया है, तो आपके सारे डॉक्यूमेंट आपको देने हैं। कौन से डॉक्यूमेंट देने हैं? जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम में ऑनलाइन फिल किए थे, यानी उसमें डेट ऑफ बर्थ की होगा, डोमिसाइल होगा, इनकम का होगा और आपका जाति का होगा अगर आप ओ बी एस सी में आते हैं। तो ये सारे डॉक्यूमेंट लेके आपको वहाँ जाने हैं और आपका एडमिशन ले लेना है। तो फिलहाल इसका लॉटरी का रिजल्ट आ चुका है और मैंने आपको बता दिया है कि कैसे रिजल्ट चेक करना है। और जिनका मिस हो चुका है, यानी जिनका ड्रॉ में नहीं आया है या जो फिल करना भूल गए थे ऑनलाइन, तो उनके लिए डेट अभी आएगी। देखिए इकतीस अप्रैल, इक्कीस अप्रैल दे रखा है, लेकिन ये चेंज होती रहती है क्योंकि पहली बार में सारी सीटें फिल नहीं हो पाती हैं, तो दो या तीन बार RTE वाले इसको निकालते रहते हैं, ठीक है, कोशिश करते हैं पूरे। तो गवर्नमेंट भी चाहती है कि आपके बच्चे अच्छी एजुकेशन लें और अगर आपके पास प्रॉपर कैपिटल नहीं है, पैसा नहीं है, तो गवर्नमेंट हेल्प कर रही है, तो आपको भी जागरूक रहना पड़ेगा और इस टाइप के अगर फॉर्म आते हैं इसको फिल करना चाहिए आपको, ठीक है, क्योंकि जब गवर्नमेंट दे रही है तो उसका यूज़ कीजिए आप। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा।